मेरा ये निवेदन है कि प्रति आरोप लगाने से पहले जो है आप अपने आंकोडों को धंक से पढ़कर आईए आप जिस तरीके से ट्यूटर होकर आते हैं और बिना होम वर्क के जन्चुनावी जन्सभाओं में जाकर या कारे करताओं की जन्सभाओं में जाकर मुख्यमंत्री जी पे जो आरोप लगा रहे हैं कम से कम पहले उनकी घंबीरता को समझी है केबल सुबा उठकर जो आपको कागस पकड़ा देते हैं आपके मीडिया के सयूगी आपके साथी और आप उसको वहाँ पे जाकर पढ़ देती हैं ये चीज सही नहीं है कम से कम पहले उन मुदों को समझे कि वो पैसा आया क्यूं है क्यों नहीं आया है क्या उसके कारण है कुलू मैं जितने भी देव समाज के मन्दिर है जो कुलू दशेरे के अंदर आते है उनको अगर किसी ने नजराना देने का प्रथाश शुरू करी कुलू जिला के अंदर वो भी कॉंग्रिस पार्टी की सरकार ने वी भजजसिंग जी ने शुरू किया मंडी के अंदर देवी देवताओं के लिए देव सदन अगर बनाया तो कॉंग्रिस पार्टी की सरकार ने वी भजजसिंग जी ने बनाया खुलू के अंदर अगर देव सदन का निर्मान हुआ आज इतना बड़ा भावन कुलू के अंदर बन कर त्यार हुआ है वो भी कॉंग्रेस पार्टी की वजा से और विर्दर सिंग जी की वजा से बनकर त्यार हुआ है, इसलिए मैं ये कहा देना चाहता हूँ कि ये हिंदुत्व का पाठ और ये हिंदु विरूद्धी होने की बाते इससे भारती जनता पाठी की और उनकी प्रत्याशी की दाल जो है वो यहाँ पे गलने वाली नहीं है, जितने बड़े वो हिंदु है उससे बड़े हिंदु हम हैं और हम हिंदुत्व पे भी आगे बढ़ेंगे राश्ट धर्म पे भी आगे बढ़ेंगे, राज धर्म पे भी आगे बढ़ेंगे और देश संस्कृति को भी आगे लेकर जाएंगे और हिमाचल प्रदेश का नाम विकास के दृष्टी से भी आगे बढ़ाएंगे संस्कृति से भी आगे बढ़ाएंगे और धार्मिक जो हमारी प्रतिष्टाएं हैं उनको भी आगे ले जाने कारे हम बराबरी के साथ पूरी मजबूती से करेंगे